हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि भवर जब भी डुबोएगा उभारा दे के मारेगा सुनो ए मचलियों मचलिया हम सब हैं भवर जब भी डुबोएगा उभारा दे के मारेगा सुनो ए मचलियों तुमको वो चारा दे के मारेगा सुनो ए मचलियों सुनो ए मचलियों सुनो ए मचलिय इस भाई ने कितनी गजब साइरी की और गलत वहमी है यह तुमको के अच्छे दिन भी आएंगे जैसे हो कहते अच्छे दिन आएंगे बड़ा चालाग दुश्मन है सहारा दे के मारेगा जो मंतरी कॉंग्रेज के अंदर थे वह पहले गलत थे लेकिन अब जो बीजे पी अब वीजे पी में आगे भाई की साइरी कासी वाइरल है आप भी देखिए जूमते हैं साफ सारे जाने कैसी बीन हैं इनका ना इमान है ना इनका कोई दीन है और जिसको भी देखो वह धुलक जागवावाववावावाववावाव ड़्राववाव गांधी का पैघ्जान सिर्फ यही है जो हर तूफान से टक्राए वह अंधी बनाऊंगा नए अंग्रेज आएं नया गांधी बनाऊंगा एक यहां पर कोई भी आत्मी किसी भी वेक्ति को पकल के पूछ लिए वह सौ रूपए पर भी नहीं आया होगा यह सब राहूल गांदी की दूनिया किसी कुंगे की कहानी नहीं सुनती और दायरे में सिमट के आया है, हर रिवायत से हट के आया है, आंधियों को ज़रा खबर कर दो, शेर वापस पलट के आया है तो यह जो राहूल गांदी घंटा घर पे आये हैं, लखनाओ के जंदा को संबोधित करने के लिए आ रहे हैं, कितना असर पड़ेगा और 24 में कोन आ रहा है, आप यहां से ही देख लीजिए के राहूल गांदी बारत जोड़ो जात्रा कर रहे हैं, लखनाओ आ रहे हमारे शह रहे हैं, और राहूल गांदी को आज यहां से इतनी तैजीब, इतनी मुहबत मिलेगी कि इंशाललह वो 24 में जीत कर दिखाएंगे, इंशाललह, बस एक, मैं आपके सवाल, पहले मेरी सुन लीजिए, मैं बस यह कहूंगा, कि हम हिंदू मुसल्मान, 14 से पहले, जब बीजए सबका साथ, सबका विकास, सबका साथ, सबका साथ, सबका साथ, नहीं, दो का साथ, दो का साथ है उनका, अंबानी अडानी का, और दो ही का विकास, अंबानी अडानी का, बाकी सबका साफ, सबका साफ, साथ, किसी का नहीं, सबका साफ, विकास, नहाए जोड़ो यातरा निक आज हमारी आपकी जितनी एज है इस टाइम पे हम लोगों को अच्छा काम होता है अच्छी जॉब होती अज बेरोजगार गूम रहे हैं आप क्या डिरेक्ट मुलें तरह पकोड़े तलो अभे पकोड़े भी तो तलेगा आदमी तो उसके लिए भी तो पैसे चाहिए भाई ब आए दीन हो रहे बलतकार का मामला तहमा नहीं है हम हिंदुस्तान में रहते हैं और मुझे आरब कंट्री से मतलब भी नहीं है क्यों कि हम लोगों ने पलात कार्थ करते हैं मोदी जी कायते हैं कि देश के अंदर बेटियां बहुत जादा सेफ हैं सेफ तो है आप तो देख कभी कुकर में कभी फ्रिज में देख तो रहें ना कभी कुटे खा रहें कभी कुटे खा रहें मैं आप से क्या का मैं आरप कंट्री की बात नहीं कर रहा हूं हम लोग बाइच्वाइस हिंदुस्तानी है हम लोगों हिंदुस्तान को चुना है और यहीं दफन हो जाएंगे हम हम कहीं और नहीं जाने वाले बहकर हम यहीं दफन होंगे इसी सरजमीन में जिंदा है तो सजदा करते हैं मर जाएंगे तो दफन हो जाएंगे इसी में लेकिन और कल बरोजा कियामत भी इसी सरजमीन से मैं यह नहीं बता रहा हूं कि अरब कंट्री का कुछ भी देके नहीं हम इंदुस्तान में रहते हम सिर्फ यह कहे रहे हैं कि हैवानियत का कोई तरफगार नहोंगा जालिम का यहां कोई कर देक्झार जालिम का यहां कोई मददगार नहोगा और इसलाम का बस एक ही कानून लगा दो भारत में कभी-कुई-व बलग कार्णाय दुव्यggak updated का smart left अगर आगे हिंडुस्तान में तो यहां पे कभी कोई बलग कार नहीं हो गागा तो अभी मुद्द्न के लisiejधर अनके मुद्द्द्ध को शहित करकर मुसल्मानों की नफस देख ली है मुसलमान खामूश है सिर्फ इस वज़े से यार बैतर फास्वत होती है उसकी अधालत में बैतर फैसला होने वाला है कोड का फैसला है कोड के भाट ठीख डिखे आपकी बात और पर आप ने क्या का कोड के फैसले पर रहाम आधिस के लोग अगर एक साथ हो जाए तो मेरे देश के निता आनात हो जाए वतन के लोग जब तक एक साथ नहीं होंगे हम एक दुसरे को काटते रहेंगे मरते रहेंगे और कुरसी बैट के बेहतरी नराम करेंगे वह हमाई ने काफी अच्छी साहिरी की क्योंकि हमारे पास क्या है कि हमें कैदिया वह मंदिर तुम्हारा तोड़ा जा रहे हो तुम्हार इसके सरकार में दम भाई की तरह तुम्हारा कटर दुस्मन क्यों बने ओक दुसरे के क्यों बने हो भाई राहूल गांदी का पैगाम सिर्फ यही है जो हर तूफान से टकराए वह आंधी बनाओंगा नए अंग्रेज आये हैं नया गांधी बनाओंगा गांधी को पितने मान रहे हैं भाई गांधी को मारने वाले को सिपर हीरो बना जो कहां जारा समिधान समिधान को तो रख दिया बाई साब बन करके एक दम बन करके रख दिया है और हमसे पूछता है कि तुम समिधान को मानते हो या कुरान को मानते हो तो अगर आप हमसे कुरान को मानता हूं कि मेरे कुरान ती ॐसमिधान को मनने की जाज़ सब से पहले किसको माने comes के आप आप से क्या थोजर को मानने की अप इजास्ट दिया को मांने को औरता है वायाज को डी अब को अच्छा आप यह आप यह बता हुए तो आप यह को सुनिए आप रगवाई है को इस ने शिव मानने वह चार्ण कि मोधी जी के 10 साल के कारेकाल से अब कितना खुश है कितना खुश है कि इसे नहीं आप किसी से भी पूचिए अगर वह इंसान होगा तो वह सच बोलेगा अगर भक्त होगा तो कुछ भी बोल सकता है कि अगर इंसान है तो वह सच बोलेगा और भक्त है तो कुछ भी बोल सकता है क्योंकि अगर इंसानियत के नजरिये से देखेंगे तो यह देश पूरा का पूरा तूटा हुआ है और इसे उठाने के लिए इस अपाहिज देश को अपाहिज कर दिया है कभी यह सोने की लगा लिए राहूल गांदी की ताकत का तुम सीखे सिखा हो वह कह रहे हैं कि राहूल गांदी सीख रहा और यह सीखे सिखा है जो बंदा सीख रहा हुशने इतनी पब्लिक कड़ी कर दी कामरों गुमा कर देख लिए उसकी महबत ने वह भी आया नहीं है पूरे भारत में यहां से निकलता है इंतजार कर रहे हो भाई हम लोग चार गंटे मुझे हो गया है मुझे को प्रस्नल लगाओ तुड़ी हूं से कि मुझे राहूल गांदी आएंगे मुझे गले लगा लेंगे नहीं वो तो शायद मेरा नाम भी ना जानते हो हम मेरा किसी का भी हमारी शकल इसलिए क्या होता है ना कि मतलब हम लोग 5 kg राशन मिल ला चने मिल रहे हैं चने कब मिले शुरुवाद में जब चनाओ उत्तर परदेश का नहीं हो आता है जब चने थे जब तेल यह फिर बट रहे चनाओ जीते सरकार बनी यूपी में चने गए और हमारे वाई कुछ क्या पिर दोबा के तो इसमें खाओ बर बन जाता है तो वह उठा के मारता है तो क्या कहने के हिसाब से रोजगारी और महंगाई बहुत बड़ा मुद्धा है बाएं चौदा से पहले क्या ता रेड़ अब देख लिए क्या है हम सिर्फ यह कह रहे हैं कि भवर जब ही और जब ब तुमको वह चारा दे के मारेगा और गलत फाहिमी है यह तुमको के अच्छे दिन भी आएंगे बड़ा चालाग दुश्मन है सहारा दे के मारेगा के अब गएकर PRESiction पर कंग्रेस के अंदर पहले था तुमको के अगर डिजपी में शामिल होगिया तो वह सही है तुमको का neighboring में चारा दे कहसा है तो यह ब lorsqu आधान देखा सेवा कर से 1900 आधे करदा न बंकर दिया है या तो फिर हुसके बाद मों फयर शाहिम फीम करों qualcosa है तो वह सही है। कहां का हैं तो यह गलत है। बहुं जूंते हैं कि धूंते हैं साफ सारे जाने कैसी भीन है। झाना इमान है ना इनका कोई दीन है। और जिसको भी देखो वह धुलके ही निकलता है। भाजपा सरकार है या वाशिंग मशीन है तो यह देश के युवा हैं और लगतार बेरोजगारी और महंगाई को पर सवाल खड़े कर रहे हैं हाला के राहुल गांदी अभी भी आये नहीं है जाम कंदर फसे में लोग बेस बरी से इंतजार कर रहे हैं राहुल गांदी का और इन युवाओं को राहुल गांदी से बहुत सारी उमीद हैं अभी हम उतर परदेश के राजधानी लखनाओ के घंटा घर पर मौजुद हैं और यहां पर जनता से लोगों से खचा खच घंटा घंटा घर बरा हुआ है बाकि आप क्या को सोचते हैं कमेंट बॉक्स में चलिए वीडियो यहें पर खतम करते हैं वीडियो पर पसंद आई तो वीडियो लाइक करें चैनल सस्क्राइब करें